हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Current affairs की दुनिया में जो भी चीज़ें हुई है पिछले छः महीने के अंतर्गत, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस वीडियो में हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। जो भी सेक्शन है, चाहे वो वैज्ञानिक प्रगति हो, दूसरे देशों में क्या हो रहा है, भारत के पड़ोसी देशों में क्या हो रहा है, इवन भारत में क्या हो रहा है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आपको वीडियो पूरी देख लेनी है, पहली बात। दूसरी बात, अगर इसकी पार्ट टू चाहिए होगी तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू जरूर लिखिएगा। ये current affairs इंग्लिश में है, बट मैं हिंदी में आपको बताता जाऊंगा, तो पेन पेपर रखिएगा और नोट डाउन करते जाइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये current affairs रहने वाला है। तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है एल जी बी टी क्यू, जो कि एक कम्युनिटी है, बहुत सारे कम्युनिटी होते हैं, आपको पता ही होगा। तो एल जी बी टी क्यू के अगेंस्ट जो है किस कंट्री ने जो है anti L G B T Q law को जो है बिल को जो है पारित किया है, उस कंट्री का नाम आपको बताना है। क्या ये यूक्रेन है, इसराइल है, युगांडा है या ब्राज़ील है? तो आपको पता होना चाहिए, सिंस यूक्रेन जो है बहुत ही डेवलप्ड कंट्री है और बहुत ही प्रोग्रेसिव थिंकिंग है इसकी, यानी कि ये ओपन माइंडेड है। पहली बात तो ये तो राइट हो जाएगा। इसराइल भी सेम प्रोसेस को फॉलो करता है, ब्राज़ील भी सेम प्रोसेस को फॉलो करता है। सिर्फ एक अफ्रीकन कंट्री है जिसका नाम है युगांडा, ये अभी भी जो है थोड़ी सी जो है पीछे वाली बातें कर रहा है। यहाँ से आप चीज़ों को देख पाओगे। Uganda's parliament passes mostly unchanged anti L G B T Q bill, यानी कि युगांडा के पार्लियामेंट, वहाँ की जो संसद है, उसने जो है एंटी बिल ला दिया है। किसके खिलाफ? L G B T Q community के खिलाफ। फिलहाल आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आपको उस कंट्री का नाम बताना है जिसने अपने हाल में ही हाइपरसोनिक मिसाइल, जिसका नाम फतेह है, वो लॉन्च कर दिया है, अनवील कर दिया है सारे कंट्री के सामने। क्या उसका नाम पाकिस्तान है, ईरान है, सऊदी अरेबिया है या जॉर्डन है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ईरान होगा। और ईरान के ऊपर बहुत सारे सैंक्शन लगे हुए हैं यूएसए के, और मुझे लगता है नॉर्थ कोरिया और रसिया के बाद सबसे ज़्यादा जो है ईरान पे सैंक्शन लगे हुए हैं। ये किसी के साथ बिजनेस नहीं कर सकता है, डॉलर में जो है एक दूसरे को पेमेंट या फिर रिसीव नहीं कर सकता है। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ईरान के साथ आपको जाना है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ से आप देख सकते हो ये सुपरसोनिक मिसाइल की, सॉरी सुपरसोनिक नहीं, ये हाइपरसोनिक मिसाइल है, इसकी इमेज भी आपको दिख रही होगी और ईरान का फ्लैग भी आपको यहाँ से दिख रहा होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। When did NATO invoke Article 5 of North Atlantic Treaty for the first time? यानी कि नाटो ने ना आर्टिकल 5 कब जो है इन्वोक कर दिया था। तो आपको मैं बता दूं आर्टिकल 5 का क्या मतलब है। आर्टिकल 5 का मतलब है अगर किसी कंट्री ने नाटो सदस्य यानी कि नाटो मेंबर वाले कंट्री पे अटैक कर दिया तो ये सारे मिलकर उसे अटैक करेंगे। तो ये कब पहली बार 2001 में हुआ था जब अमेरिका के ऊपर जो है ट्विन टावर्स पे जो अटैक किया गया था, उसके बाद ये आर्टिकल 5 एक्टिवेट हुआ था। यहाँ से आप देख पाओगे ये वीक जो है 1 अक्टूबर 2011, सॉरी 2001 की बात है ये, उस समय जो है आर्टिकल 5 जो है एक्टिवेट हुआ था। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा नाटो के जो मेंबर हैं सबसे न्यू मेंबर कौन है। हाल में ही ये शामिल हुआ है तुर्की, जो कि टर्की का पुराना नाम था। तुर्की ने बहुत विरोध किया था। आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि नया वो कौन सा कंट्री है जो कि नाटो में शामिल हो चुका है। और ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा, टर्की का नया नाम बदलकर तुर्की रख दिया गया है। एग्जाम में बहुत बार ये पूछा जाएगा, याद रखिएगा। एक्स्ट्रा भी current affairs आपको बताई जाएगी, जैसे कि मैंने अभी आपको ये बताया है। Which country demonstrate Asia's first performance based navigation for helicopter. तो देखिए यहाँ से ना एक्चुअली आपको आंसर दिख ही जाएगा। यहाँ से देख लो आप, इंडिया की इमेज है, सचिन पायलट आपको यहाँ से दिख रहे होंगे और आंसर भी आपको पता चल चुका होगा। इंडिया जिसने ना एशिया में पहली बार परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन किया, ये यानी कि दिशा पता करने वाली चीज़ कर ली है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया। एक्चुअली इमेज मुझे छिपा देना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, हिंट थोड़ा सा मिल जाना चाहिए आप लोगों को। फिलहाल आगे बढ़ेंगे। Who has become the first batsman to score a century in WTC final. देखिए एक चैंपियनशिप होती है, 2 साल सारे कंट्री जो टेस्ट खेलने वाले हैं खेलते हैं और टॉप 2 कंट्री जो है फाइनल में जाती है और वहाँ पे जो है एक फाइनल मैच खेला जाता है, जैसे आईपीएल खेला, आईपीएल का फाइनल होता है या फिर वर्ल्ड कप का फाइनल होता है और वो टीम जीतती है। तो फिलहाल डब्ल्यूटीसी फाइनल में जो है सबसे पहली बार जिन्होंने शतक लगाया है उनका नाम है ट्रेविस हेड, ऑस्ट्रेलिया के हैं ये। यहाँ से आप इनकी फ़ोटो देख लो, ये देख लो, ऑस्ट्रेलिया के जो हेड हैं ये पहला बैट्समैन बन चुके हैं जिन्होंने फाइनल में सेंचुरी मारी है। फिलहाल आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। In which country will be the Miss World pageant 2023 will be organised, यानी कि मिस वर्ल्ड जो पेजेंट है 2023 वो कहाँ पे आयोजित होगा? इंडिया में, यूएसए में, चाइना में, जापान में, कहाँ होगा? नीचे कमेंट करके आप नहीं बताओगे, मैं ही इसका आंसर आपको बता देता हूँ। इसका करेक्ट आंसर यहाँ से आप देख पाओगे इंडिया में होगा ये 27 साल के बाद, 27 ईयर्स की लंबे इंतजार के बाद ये फाइनली कहाँ होने जा रहा है? इंडिया में। और इंडिया वाले में जो इवेंट में हो रहे हैं ना, जो भी इंडिया में इवेंट होने वाला है, चाहे वो वर्ल्ड कप हो, इन चीज़ों को ध्यान में जरूर रखिएगा आप। एक क्वेश्चन तो यहाँ से बनेगा ही बनेगा। आगे देखिए, एनआईआरएफ इंडिया की रैंकिंग 2023 में किस इंस्टीट्यूट, इंडिया की जो रैंकिंग है पूरे इंस्टीट्यूट में सबसे टॉप किसने किया है? एनआईआरएफ इंडिया रैंकिंग 2023 को किसने जो है नंबर 1 अचीव करी है रैंकिंग? आईआईएससी बेंगलुरु ने, आईआईटी मद्रास ने, आईआईटी कानपुर ने, आईआईटी खड़गपुर ने। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है? आईआईटी मद्रास सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूट जो है का जो खिताब है, इन्होंने जो है सबसे नंबर 1 रैंकिंग हासिल करी है। जो फैसिलिटीज़ है या फिर फैकल्टी जो अच्छे से पढ़ाते हैं, सारे चीज़ों को ध्यान में रख के जो है ऐसी चीज़ें की जाती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. चलिए आगे बढ़ते हैं। नोवा को खाखोवा डैम, देखिए ये डैम बहुत न्यूज़ में था हाल में ही। आपको बताना है कि किस दो कंट्री के बीच आपको ये देखने को मिलेगा, उस कंट्री का नाम आपको बताना है। Ukraine Russia, South Africa Zimbabwe, Russia Belarus या रसिया चाइना के बीच में है। तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से आसानी से देख पाओगे। ये देख लो डैम की फोटो भी आपके सामने है और ये कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर ए में है। और यहाँ से आपको यूक्रेन के बारे में पता चल रहा होगा। यूक्रेन और रसिया के बीच में जो है दोनों के कंट्री के बीच में वॉर चल रही है, पिछले डेढ़ दो सालों से एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A Ukraine Russia. फिलहाल आगे बढ़ेंगे। Where is the first India France UAE maritime exercise being organised, यानी कि इंडिया फ्रांस और यूएई मिलकर जो है एक नेवल एक्सरसाइज करेंगे। आपको बताना है वो कहाँ होने वाला है, उस जगह का नाम आपको नीचे कमेंट सेक्शन में नहीं बताना है। I will I will answer yes. Bay of Bengal में, गल्फ ऑफ ओमान में, साउथ चाइना सी में या गल्फ ऑफ एडन में। देखो सीधी सीधी बात है, चाइना में तो ये होने से रहा, चाइना वाले आपत्ति कर देंगे कि भैया मेरे यहाँ आके क्यों कर रहे हो ये सब काम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से आप देख लो, यहाँ से देखो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। यहाँ से आप ये इमेज भी देख सकते हो, अलग अलग जो यूएई के नेवल ऑफिसर्स हैं, फ्रांस के हैं, इंडिया के हैं, सारे लोग यहाँ पे आपको फोटो में दिख जाएगा, यानी कि बे ऑफ बंगाल में ये होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country has won to world test championship 2023? तो देखिए दो बार इंडिया फाइनल में पहुंचा, एक बार न्यूजीलैंड एक्चुअली जो है पिछले बार न्यूजीलैंड ने हम लोगों को हराया और इस बार जो है ऑस्ट्रेलिया ने हम लोगों को हरा दिया है। दोनों बार हम लोग हारे हैं और दोनों बार इंडिया जो है फाइनल में पहुंचा है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन इस बार जो 2023 का डब्ल्यूटीसी चैंपियनशिप है वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से आप देख सकते हो और हर जो रविचंद्रन अश्विन है उनको फाइनल में नहीं खिलाया गया था। Where was the G twenty development ministers conference held, यानी कि जी ट्वेंटी की जो डेवलपमेंट मिनिस्टर्स की बैठक होने वाली है वो कहाँ होगी, आपको बताना है। लखनऊ में, वाराणसी में, पटना में या जयपुर में। एक बात याद रखना आप, जी ट्वेंटी जब भी किसी देश में आयोजित होता है तो अलग-अलग जो प्रोग्राम है वो आयोजित किए जाते हैं, तो उनमें से एक है मिनिस्टर्स का डेवलपमेंट। तो ये आपको बताना है ये कहाँ पे आयोजित किया जाएगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा, यहाँ से आप देख लो, वेट अ मिनट, ये देखो यहाँ से आप देख पाओगे मीटिंग जो है वो कहाँ हो रही है, वो वाराणसी में हो रही है। और यहाँ से एस जयशंकर की फोटो आपने देख ली होगी, S Jaishankar is the right answer. लेकिन फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, जहाँ पे एस जयशंकर जो है वो पार्टिसिपेट किए थे इंडिया के तरफ से। क्लियर हो गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
Which country won its first women junior hockey Asia cup 2023? 2023 का वुमेन्स का फर्स्ट जूनियर हॉकी कप जो है किसने जीता है, पहली बार किसने जीता है, फर्स्ट टाइम की बात हो रही है। तो राइट आंसर हो जाएगा इंडिया। इंडिया ने जापान को हराकर ये कप जीता है। ये भी याद रखिएगा, फाइनल में इंडिया ने किसको हराया, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इंडिया जापान के बीच में फाइनल हुआ था जिसमें कि इंडिया विनर बना था, जापान फाइनल में हार चुका था। क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता दूं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे, चाहे वो JSSC CGL हो, चंडीगढ़ का जेबीटी का एग्जाम हो, पीआरटी का जो एग्जाम होने वाला है वहाँ पे, या फिर एमटीएस के भी किसी एग्जाम को आप जो है तैयारी करने के लिए देख रहे हो, ईएमआरएस के पीजीटी या प्रिंसिपल के लिए देख रहे हो, तो previous year question paper seventy rupees में आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। अगर आप इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, आपको जो है previous year question paper available करा दिया जाएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। What is the theme of world day against children labour in 2023? उस थीम का नाम आपको बताना है, जो थीम वर्ल्ड डे जो होता है जहाँ पे जो बच्चे काम करते हैं लेबर के तौर पे, उनके लिए जो है बनाया गया है। आपको उस थीम का नाम बताना है, थीम कौन सी थीम है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, यहाँ से आप देख पाओगे option C, social justice for all, यानी कि सभी लोगों के लिए जो है सोशल जस्टिस है और चाइल्ड लेबर को आपको खत्म करना है। क्या करना है? चाइल्ड लेबर को खत्म करना है। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखो world day against child labour, और यहाँ से देखो ऑप्शन है social justice for all, how to end child labour. Clear हो गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन 2023, 2023 में इंडिया प्लान कर रहा है कौन से स्पेस मिशन की तैयारी कर रहा है इंडिया, और ये बहुत जल्द इसी महीने में आपको देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चंद्रयान 3 की तैयारियां हम लोगों ने बहुत जोर शोर से कर दी है। यहाँ से आप देख पाओगे चंद्रयान 3 की बात हम लोग कर रहे हैं और यहाँ से आप इसकी फोटो भी देखोगे। आई होप कि इस बार मून पे हम लोगों का जो है रोवर अच्छे से उतर जाए, लैंड कर जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर। वर्ल्ड डोनर डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड डोनर डे जो है, ब्लड डोनर डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो देखिए ब्लड डोनर डे जो है ऑब्जर्व कब किया जाता है? 20 जून को, 13 जून को, 14 जून को या 15 जून को। तो यहाँ से आप देख पाओगे इसका राइट आंसर क्या है, 14 जून। यहाँ से आप देख पाओगे एक सिंबॉलिज्म की जो है बात यहाँ पे की गई है ताकि आप जो है चीज़ों को समझ पाओ। मैंने 6 टाइम्स जो है ब्लड डोनेट किया है, आपने कितने बार किया है नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप आगे करना चाहते हो वो भी नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country refuse to host 2024 BRICS summit? तो देखिए इंडिया ने ये काम किया है। इंडिया ने कह दिया कि भैया हम ये नहीं, एक्चुअली ये शायद ब्राजील होना चाहिए। Yes Brazil, yes you are right, I mean I am right. तो ब्राजील इसका राइट आंसर होगा।
ब्राज़ील ने कहा कि 2024 का ब्रिक्स समिट जो है हम लोग नहीं कर पाएँगे क्योंकि हमारे यहाँ जो है लॉजिस्टिक इशू हो गया है, एक जगह से दूसरे जगह सामान को पहुँचाना बहुत मुश्किल हो रहा है यहाँ पे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिसेंटली मायोन वाल्कॉन जो किस कंट्री में इरप्ट हुआ है ये आपको बताना है। जापान में, इसराइल में, एक्चुअली इसराइल में ऑप्शन है ही नहीं, न्यूजीलैंड में, फिलीपींस में या इंडोनेशिया में। तो देखिए इसका राइट आंसर फिलीपींस होगा। फिलीपींस के विलेज में जो है इस तरह की इमेजेस देखने को मिली थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी फिलीपींस। चलिए आगे बढ़ेंगे। Who was given the governor of the year award by the central banking in London? जो लंदन की ओर से अवार्ड दिया गया था गवर्नर ऑफ द ईयर, किसे दिया गया था? तो देखिए हमारे ही देश के गवर्नर को ये दिया गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा Shaktikanta Das, C is the right answer. फिलहाल मैं आपको फोटो भी दिखाने की कोशिश करता हूं, ये देख लो, Shaktikanta Das conferred governor of the year award. Clear हो गई बातें? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक Irwin is the joint military exercise, आपको बताना है ए इरोविन जो है कौन कौन देशों के बीच जो है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है, उस कंट्री का नाम बताना है इंडिया को छोड़कर। इंडिया तो है ही इसमें, एक और कंट्री का नाम आपको बताना है। श्रीलंका है वो, जापान है, मालदीव है या यूएसए है। तो यहाँ से आप देख पाओगे इंडिया और मालदीव ने ये जो है ज्वाइंट वेंचर किया है। ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन सी, यहाँ से देख लेते हैं, वेट मिनट, हाँ जी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ये देखो ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग जाएँगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, in which two countries will the cricket Asia cup 2023 be held in hybrid model, यानी कि एशिया कप जो है अलग-अलग दो देशों में खेला जाएगा। आपको बताना है उस दो कंट्री का नाम क्या है। तो देखिए एक तो पहली बात पाकिस्तान इसे होस्ट करने वाला था, पाकिस्तान तो इसमें रहेगा ही रहेगा, और इंडिया ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया, तो श्रीलंका में ये होगा। कहाँ होगा? पाकिस्तान और श्रीलंका में। कौन सा ऑप्शन है? तो देखिए श्रीलंका पाकिस्तान, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, India has agreed to set bilateral trade for 1 billion euros by end of this decade, यानी कि 10 सालों में 1 बिलियन ट्रेड करने का लक्ष्य जो है इंडिया ने किस कंट्री के साथ रखा है? स्वीडन के साथ, यूके के साथ, जापान के साथ या सर्बिया के साथ? तो देखिए सर्बिया के जो वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव हैं, जहाँ से हमारे राष्ट्रपति को आप देख पाओगे द्रौपदी मुर्मू, दोनों के बीच में बातचीत हुई, बायलैटरल के बारे में बातचीत हुई और फाइनली हम लोग एग्री कर गए हैं। इसका राइट आंसर डी होगा, सर्बिया के साथ ये काम हम लोग करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाटो प्लस, जी हाँ नाटो प्लस एक टर्म है, आपको बताना है कि वो उसमें कौन-कौन सी कंट्री आती है। तो देखिए सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, उसमें ऑस्ट्रेलिया आएगा, न्यूजीलैंड आएगा, जापान आएगा, इसके अलावा कौन आएगा? सऊदी अरेबिया, सऊदी कोरिया आएगा, अरेबिया नहीं आएगा। और यहाँ से देख लो आप एक और ऑप्शन है इसराइल। तो ये फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाटो प्लस, सिंस नाटो के बारे में बहुत सारी बातें हो रही है इंटरनेशनल मीडिया में और इंडिया में भी, तो इसको जरूर आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी जो थी सोसाइटी, उसका नाम बदल दिया गया। जी हाँ, नाम बहुत बदलते हैं और नाम बदलने वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं एग्जाम में। तो नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी सोसाइटी का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? इसका राइट आंसर है PM memorial museum and library society, जहाँ पे इंडिया के जितने भी पीएम हुए हैं सारे पीएम के फोटोज़ और उनसे जुड़े हुए जो भी बिलोंगिंग्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएगा, यानी उनके सामान जो है वो आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Russia has placed tactical nuclear weapon in which country, यानी कि देखिए रसिया ने क्या कर रहा है, यूक्रेन के ऊपर बहुत सारा दबाव बना के रखा हुआ है और अब जो है किसी और कंट्री में ये न्यूक्लियर वेपन तैनात करने वाला है। एक्चुअली इन्होंने कर, कर भी दिया है, उस कंट्री का नाम बताना है। तो देखिए रसिया की तरह ही एक कंट्री है बेलारूस, जो कि रसिया और इनके बीच में बहुत सारी दोस्ती है, यहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है, दोनों कंट्री एक ही ढर्रे पे चलती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। एक बात और याद, याद रखना है, रसिया भले डेमोक्रेसी ना हो बट इंडिया का बहुत बड़ा फ्रेंड है, बहुत पुरानी दोस्ती है हमारे रसिया के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। India defeated which team to win football international cup title. और याद रखिएगा इंडिया ने जब किस टीम को हराकर, ये मैंने कहा था ना कि किस टीम को हराकर जीता है, अभी मैंने बताया आप लोगों को एशिया कप में हम लोगों ने जापान को हराकर, वुमेन टीम को हराकर इंडिया ने जो है कप जीता था। तो फुटबॉल इंटरनेशनल कप में का टाइटल हम लोगों ने जीता है, चाइना को, पाकिस्तान को, सऊदी अरबिया को या लेबनान को हराकर। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होना चाहिए, लेबनान को हराकर हम लोगों ने ये कप जीता था। दो जीरो से हम लोगों ने क्लिंच किया था। क्लिंच करना मतलब पकड़ बना लेना, जीत लेना। आगे बढ़ेंगे। Which country recently sign a 4.8 billion dollar deal for a nuclear power plant with Pakistan. Pakistan के साथ जो है किसने 4.8 बिलियन डॉलर की डील साइन करी है? चाइना ने, रसिया ने, यूएसए ने या नॉर्थ कोरिया ने? तो देखो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चाइना। पाकिस्तान के पास सिर्फ एक ही ट्रंप कार्ड है, चाइना के साथ ये जो है टाई अप करते हैं, क्योंकि और कोई कंट्री देखो यूएसए तो करेगा नहीं, रसिया इंडिया का ही सपोर्टर है तो, और नॉर्थ कोरिया तो अलग थलग देश पड़ा हुआ है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, चाइना। चाइना ही जो है इसे आगे बढ़ा रहा है। और याद रखना जिस तरह से अंग्रेज इंडिया में एक दिन पूरे कंट्री को इन्होंने कब्जा किया था, इंडिया पे, पाकिस्तान, बांग्लादेश पे, श्रीलंका पे, उसी तरह से याद रखना एक दिन पाकिस्तान जो है इंग्लैंड, ये जो चाइना है इसकी कॉलोनी बन जाएगी। फिलहाल आगे देखते हैं, what is the international yoga day 2023 theme. 2023 का योगा डे का थीम क्या है वो बताना है। योगा सारे लोगों के लिए, यहाँ से देख लो, योगा जस्ट डू इट या फिर योगा वसु-, वसुधैव कुंड, ये क्या मैं बोल रहा हूँ, ये पप्पू जा, ये हो गया मेरा। आगे देखिए ऑप्शन डी मैं से नहीं पढ़ूंगा फिलहाल। देखिए इसका राइट आंसर शायद सी ही है, आई थिंक सो।
देखिए यही बिल्कुल सही है। PM Modi announce yoga for Vasudhaiva Kutumbakam. जी हाँ, मैंने सही बोल दिया, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। In which country Indian army is participating in exercise Khan Quest 2023? Khan Quest 2023 में कौन सी कंट्री जो है पार्टिसिपेट करेगी इंडिया के साथ? सऊदी अरेबिया, इराक, मंगोलिया या फिर यूएई? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे, आंसर सी इसका है। इंडिया के साथ ये देखो इन्होंने जो है ट्वीट भी कर दी है, और इंडिया के साथ कौन पार्टिसिपेट करने वाला है? मंगोलिया। यहाँ से ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फर्स्ट ह्यूमन जो कि स्पेस में ट्रेवल किया था उसका नाम क्या था? ये क्वेश्चन का जवाब मैं नहीं दे रहा हूं, आप नीचे कमेंट करके बताओगे क्वेश्चन ऑफ द डे और इसका आंसर क्या है। जैसे कि अगर सपोज कर लो ए है, बी है, सी है या डी है, आप सिर्फ एक ही आंसर लिखोगे। अगर नाम आपने लिख लिया तो और अच्छी बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which is world best liveable country, oh sorry city है यहाँ पे, यानी कि सबसे अच्छा रहने वाली जगह जो है, शहर, वो कौन सी है पूरे वर्ल्ड में? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार, इनके अनुसार इन्होंने कहा कि भैया ये जगह जो है सबसे बस जो है सबसे अच्छा जगह है जहाँ पे सारी सुविधाएं, फैसिलिटीज़ और क्राइम वगैरह कुछ नहीं है यहाँ पे। न्यूयॉर्क, वियना, बर्लिन या टोक्यो। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से आप देख पाओगे वियना 98.4 इनको जो है रेटिंग मिली हुई है, ठीक है। और, और भी कंट्री के ऑप्शन आप यहाँ से देख पाओगे, कराची भी 169 में है। और इसके अलावा देखो इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखो टोरंटो है, ऑकलैंड है, ऑकलैंड न्यूजीलैंड में आता है, और लेकिन कराची इन्होंने दे रखा है, ढाका भी दे रखा है, और इंडिया का नाम फिलहाल यहाँ पे कुछ कहीं दिख नहीं रहा है मुझे। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। Which is the world best, ये तो मैंने बता दिया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Who is the first Indian prime minister to address a joint session of US Congress twice? देखिए एक बार हो चुका है ये, दूसरी बार ये होने वाला है। तो उनका नाम है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी ने एक बार जो है यूएसए के कांग्रेस को ज्वाइंट जो है एक बार संबोधित कर दिया, ये दूसरी बार होगा। ये कितनी बार होगा? दूसरी बार। और यहाँ से आप देख पाओगे PM Modi become the first Indian prime minister to be, देखो ये इन्होंने जो है ऑनर इनको प्राप्त हुआ है कि ज्वाइंट सेशन को इन्होंने दो बार जो है संबोधित कर दिया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, what is the name of integrated, देखो ये जो कॉम्प्लेक्स है ये इनोग्रेट किया गया है इंडियन नेवी के लिए, ठीक है, उसका नाम आपको बताना है, ध्रुव, ऊर्जा, नेपच्यून या फिर ज्यूस। तो देखिए इसका जो राइट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे ऑप्शन ए। और ये देख लो, ये ऑफिसर्स के साथ, नेवी ऑफिसर के साथ हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, हमारे आपके सभी के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की फोटो आप यहाँ से देख पाओगे। राइट आंसर क्या है? ध्रुव। याद रखिएगा इन चीज़ों को, पेन पेपर पे नोट डाउन कर लेना है आपको। अब देखिए जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 को जो है रिलीज कर दिया गया है। आपको बताना है कि ये जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा जारी किया गया है? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ब्रिक्स बैंक के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम के द्वारा या यूएस गवर्नमेंट के द्वारा? तो इसका राइट आंसर सी होना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल सी ही इसका राइट आंसर है। वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम यानी कि डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जो है ये जारी किया गया है सूचकांक, जिसमें कि जेंडर गैप भारत में या फिर किसी और कंट्री में कहाँ पे सबसे अच्छा है, कहाँ सबसे ख़राब है, इसके बारे में जानकारी आपको मिलती है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ से देख लो ग्रीन डायमंड। जी हाँ, ग्रीन डायमंड जो है भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन को और फर्स्ट लेडी को दिया है। तो आपको बताना है कि ये जो ग्रीन डायमंड है ना, वो किस स्टेट में बनाया गया है? गुजरात में, आंध्र प्रदेश में, महाराष्ट्र में या फिर आसाम में? जी हाँ, हरा डायमंड की बात हो रही है यहाँ पे, हीरा की बात हो रही है। ये देख लो आप, ये देख लो यहाँ पे जो बाइडन और उनकी वाइफ है और पीएम मोदी ने जो यहाँ से जो है ग्रीन डायमंड को गिफ्ट किया हुआ, यहाँ से आप फोटो भी देख सकते हो। और 7.5 कैरेट का है ये, बहुत ही कीमती है ये। आगे बढ़ेंगे, Who has become the first bowler in world cricket to play 100 consecutive test, यानी कि लगातार 100 टेस्ट इन्होंने खेला, एक बार भी ये ड्रॉप नहीं हुए, एक बार भी इनको चोट नहीं लगी, लेकिन 100 टेस्ट खेलने के बाद इनको चोट लग गई है। अभी इंग्लैंड का सीरीज हो रहा है, वहाँ पे ये नहीं खेल पाएंगे। और आपने सही गेस कर लिया है, रोहित शर्मा, ये तो विदेशी दौरों के नाम सुनते ही इनकी थरथर होने लगती है। राइट आंसर नाथन लियोन है और इनकी फ़ोटो आप यहाँ से देख सकते हो। और इनके सारे बाल निकल गए तो उन्होंने कहा कि मैं लगातार 100 टेस्ट खेल रहा हूँ, इस वजह से प्रेशर रहता है और बाल सारे मेरे झड़ गए। आगे बढ़ेंगे, हंसी मजाक में इन्होंने ये बातें जो है मीडिया के साथ शेयर करी थी। What is the rank of Indian men's football team? अभी जो है फीफा रैंकिंग में भारत की फुटबॉल रैंकिंग कितनी है? 99, 100, 50 या फिर टेंथ। तो देखो ये दोनों ऑप्शन तो ऐसे ही कट गए, 99 या 100 में कौन सा राइट आंसर है? तो देखिए इसका सही आंसर है, हम लोगों ने 100वीं पोजीशन हासिल कर ली है। और हमें और आप सभी लोगों को फुटबॉल को सपोर्ट करना चाहिए ताकि हमारी, हमारा देश जो है अच्छा कर पाए। Which country has become the first country in the world ban thin plastic bag? जो पतले प्लास्टिक के बैग होते हैं ना, जिसमें आप समोसा या फिर सब्जियां लेकर आ जाते हो, इसे बैन कर दिया गया है किस कंट्री के द्वारा? इंडिया के द्वारा, जापान के द्वारा, न्यूजीलैंड के द्वारा या जर्मनी के द्वारा? तो देखिए इसका राइट आंसर यहाँ से आप देख पाओगे, न्यूजीलैंड वो कंट्री है जिन्होंने जो प्लास्टिक बैग है, थिन प्लास्टिक बैग है, इसके ऊपर सुपर मार्केट के ऊपर जो है बैन कर दिया है। यानी कि सुपर मार्केट जैसे कि बिग बाजार या फिर रिलायंस वाले मॉल में जाकर आप इसे नहीं देख, देख सकते हो इंडिया में, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा, ये न्यूजीलैंड में होगा सुपर मार्केट में। आगे बढ़ते हैं, Which country has recently abandoned its traditional method to country the age its people? यानी कि अब देखो एक्चुअली क्या किया ना उन्होंने, पुराने एज वाले सिस्टम को हटा दिया है। ये काम किया देखिए सबसे पहले सऊदी कोरिया ने। मुझे नहीं पता ऐसी हरकतें कोई क्यों ही करता है। और सऊदी कोरिया में आपने स्क्विड गेम वगैरह देखी होगी, यहीं की सीरीज आती है। और यहाँ की जो वो एक पॉपुलर के ग्रुप है, जी हाँ, ये बहुत गाना वगैरह गाते हैं, बीटीएस ग्रुप है, सॉरी बीटीएस ग्रुप है, इनका नाम आपने सुना होगा, ये साउथ कोरिया से ही आते हैं। इन्होंने जो है अगर कोई सत्ताईस साल का है तो वो दो साल का एज घट जाएगा। देखो यहाँ पे इन्होंने करा है, पता नहीं ये क्यों किया है। खैर आगे बढ़ते हैं। अपने जनरेशन को यंगर बनाने के लिए इन्होंने ऐसा काम किया है। Taiwan is about to officially open a representative offline in which Indian city. देखिए ताइवान के साथ हम लोग जो है किसी भी तरह का जो है दूतावास हम लोग खोलते नहीं हैं, लेकिन रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस खोला जाता है। तो किस सिटी में जो है एक ऑफलाइन इसे खोला जाएगा? हैदराबाद में, पटना में, बेंगलोर में या फिर मुंबई में? तो यहाँ से आप इसका राइट आंसर देख पाओगे। ताइवान जो है बूस्ट करेगा इंडिया के साथ टाई अप डिप्लोमेटिक चैनल के द्वारा, और ये होगा मुंबई में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के अकॉर्डिंग आपको बताना है इंडिया की ranking, I mean sorry wait wait wait, सबसे पीसफुल कंट्री कौन सा है? जी हाँ, सबसे पीसफुल कंट्री कौन है? आइसलैंड है, कनाडा है, न्यूजीलैंड है या यूएसए है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है Iceland is the number one most peaceful country in the world, यानी कि सबसे शांति आपको आइसलैंड में मिलेगी। शांति ढूंढना है हिमालय पे नहीं, आइसलैंड पे चले जाओ, ऐसा इनका कहना, मेरा नहीं। रिसेंटली स्नैक आइलैंड जो है न्यूज़ में था, आपको बताना है कि ये कौन किस जगह पे ये जो है लोकेटेड है, ब्लैक में, मेडिटेरियन में, ब्लैस्टिक या रेड सी में। तो देखो इसकी मैं मैप आपको दिखाता हूँ, वेट, ये देखो यहाँ से आपको स्नैक आइलैंड दिख रहा है, कहाँ पे दिख रहा है ये? ब्लैक सी में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन, ऑप्शन ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, in which African country the first IIT campus outside India will be set up. Tanzania कहाँ है? कहाँ है तंजानिया? ये रहा। ऑप्शन डी के साथ आपको जाना था। तंजानिया में भारत के, देखिए भारत जो है ना 27 या 29 आईआईटी जो है अलग-अलग देशों में खोलने वाला है, और हम लोग शुरुआत करेंगे तंजानिया के साथ, आईआईटी इतना पॉपुलर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से देख लो ये एमसीक्यू है, आप कुछ और मत समझ लेना प्लीज, I beg you. देखो बिमस्टेक कौन से साल में स्टैब्लिश किया गया था? देखिए इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कंट्री के फ्लैग हैं और नेपाल का फ्लैग आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, इंडिया का भी फ्लैग आ गया होगा, बांग्लादेश का भी है। तो कौन-कौन सी सात कंट्री है वो नीचे कमेंट करके कोई बता दे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, बहुत प्यार आएगा उस पर। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो है 1997, उन्नीस सौ संतानवे में बिमस्टेक की स्थापना की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। In which country is the Ubinas volcano, जो कि इमरजेंसी में डिक्लेयर किया गया है इसे, वहाँ पे ये हुआ है, किस कंट्री में ये हुआ है? न्यूजीलैंड में, इंडोनेशिया में, पेरू में या जापान में? तो देखिए इसका आंसर सी होना चाहिए आई थिंक, ही जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ से देख लो, Peru declare state of emergency for 60 days, 60 दिनों के लिए इन्होंने जो है आपातकाल लगा दी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे, ग्लोबल पीस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग क्या थी? सबसे ऊपर में कौन था? आइसलैंड था, आपको पता ही होगा, है ना, आइसलैंड था। इंडिया की रैंकिंग 126 है। जी हाँ, आपको जानकर हैरानी होगी बट ये सही है, 126 है। एक कंट्री का इसमें जो है सर्वे में शामिल किया गया था, हम लोग 126वें नंबर पे आए हैं। रिसेंटली यूरोपियन कंट्री का जो है कोalition गवर्नमेंट कोलैप्ट हो गया, यानी कि गिर गया है। यहाँ पे आपको बताना है कि वो कौन सी यूरोपियन कंट्री है जहाँ पे जो मिली जुली सरकार थी वो गिर गई, जर्मनी में, स्वीडन में, नीदरलैंड में या स्पेन में। तो देखिए इसका राइट आंसर है डच। डच का मतलब होता है नीदरलैंड। डच का मतलब क्या होता है? नीदरलैंड वाले को डच कहा जाता है। ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अगला question, which company has withdrawal from 19.5 billion dollar semiconductor joint venture in India. बहुत ही धक्का लगा मुझे, मैंने इसमें बहुत सारे शेयर खरीद रखे थे इस कंपनी के। और इसका राइट आंसर देखो, फिलहाल जो है फॉक्सकॉन ने इंडिया की जो कंपनी थी वेदांता, इसके साथ जो है डील को विड्रॉ कर लिया है, ख़त्म कर लिया है। अब इतना डॉलर ये जो है बिलियन डॉलर यहाँ खर्च करने वाले थी, अब इंडिया में ये नहीं करेंगे कोई और। देखो यहाँ पे वेदांता का भी नाम दिख रहा होगा आपको। ब्लू चिप बनाई गई है। एक्चुअली ब्लू चिप जो है बाइक में, कार में, हर एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में आपको जो है देखने को मिलेगा। फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। थ्रेड ऐप जो कि न्यूज़ में है, ट्विटर का ये राइवल है, यानी कि एक्चुअली ट्विटर जैसा ही ये फंक्शन है इसमें भी। तो आपको बताना है कि कौन सी कंपनी ने थ्रेड ऐप लॉन्च किया है। देखो काम आपको यहीं से दिख रहा होगा, इंस्टा है, आप तो यूज़ करते ही हो। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर हो जाएगा मेटा। जी हाँ, इंस्टाग्राम, फेसबुक और थ्रेड सारे मेटा ही कंपनी के पेरेंट, इसकी जो है पेरेंट कंपनी है ये, और इसके अंतर्गत ही ये सारी कंपनियां आती है। जेंस स्टोनबर्ग जो है न्यूज़ में है, वो किसके हेड है? तो देखिए इसका राइट आंसर नाटो होना चाहिए। शायद ये बहुत दिनों से 10-12 सालों से यहाँ पे हेड कर रहे हैं, यहाँ से देख लो आप, और इनकी जो है रिप्लेसमेंट अभी तक खोजा नहीं जा सका है। अगर आपको इसकी पार्ट टू चाहिए तो नीचे कमेंट में पार्ट टू जरूर लिखिएगा। वीडियो यहाँ तक अगर आपने देख लिया है तो प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू, नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखिएगा, ताकि मुझे, मुझे जो है पता चल पाए कि वीडियो आपने यहाँ तक देखी है। Thank you so much. और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहे चंडीगढ़ जेबीटी का हो, जेएसएससी के सारे पेपर आपको मिल जाएंगे, या फिर ईएमआरएस के प्रिंसिपल या फिर पीजीटी के पेपर हो, वो आपको मिल जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए, प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.